Nursing officer, welcome to my YouTube channel SP Choudhary nursing officer. Friends, आज हम आपके लिए लेके आए हैं थ्योरेटिकली पार्ट इम्यूनोग्लोबुलिन्स का, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में कमेंट में आए थे कि इम्यूनोग्लोबुलिन से रिलेटेड थ्योरेटिकली एक पार्ट भी वीडियो बनाया जाए, तो अपन उसका मोस्ट ऑफ इम्पोर्टेंट जो पार्ट है इम्यूनोग्लोबुलिन्स का उससे रिलेटेड डिस्कस करेंगे। ज़्यादा थ्योरेटिकली ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ेंगे, एक्स्ट्रा कुछ नहीं पढ़ेंगे, वही पढ़ेंगे जो एग्जाम कंपटीशन या थ्योरेटिकली के बेसिस से इंपॉर्टेंट होता है। ओके फ्रेंड, तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो अभी SP Choudhary nursing officer YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो आए उनकी इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल सके। फ्रेंड्स, अपने इस यूट्यूब के चैनल पे विदाउट ब्रेक डेली के वीडियो आते हैं और अभी क्या है प्रोसीजर से रिलेटेड जो थ्योरेटिकली होता है वो भी अपन साथ में कवर करते चलेंगे और साथ में जो आने वाले एग्जाम के लिए जो एमसीक्यूज हैं उस पर भी विद रेशनल अपन डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो बिना टाइम खराब करे चलिए स्टार्ट करते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन्स को। तो फ्रेंड्स, इम्यूनोग्लोबुलिन्स क्या होता है, ये क्या करता है? तो फ्रेंड्स, आप इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो है R H compatibility is depend on immunoglobulins. Friends, अपन देखते हैं R H incompatibility, R H compatibility, ये डिपेंड करता है इम्यूनोग्लोबुलिन्स के अंदर। जो पर्सन के अंदर इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो होते हैं पांच टाइप्स के, वो फ्रेंड्स कंसिडर्ड या डिपेंड करता है उसके ऊपर कि इस पर्सन के अंदर आर एच कॉम्पेटिबिलिटी इनकॉम्पेटिबिलिटी कौन सी कंडीशन इसमें है। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट देखते हैं immunoglobulins are mainly five in types. Immunoglobulins पांच टाइप के होते हैं। आईजीजी जिसको गामा बोलते हैं, आईजीए जिसको अल्फा बोलते हैं, आईजीएम जिसको म्यू बोलते हैं, आईजीजी जिस डी जिसको डेल्टा बोलते हैं और आईजीई जिसको ईसी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है अपने इम्यूनोग्लोबुलिन्स के पांच टाइप। अब फ्रेंड्स, इस पांचों टाइप को अपन थोड़ा डिटेल से देखते हैं जो एग्जाम की बेसिस से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा अपने थ्योरेटिकली इसमें नहीं देखेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो देखते हैं फर्स्ट में इम्यूनोग्लोबुलिन जी के बारे में। तो फ्रेंड्स, इम्यूनोग्लोबुलिन जो जी है जिसको गामा बोलते हैं, IgG found in body serum in large amount. Friends, IgG होता है बॉडी सीरम, यानी ब्लड जो होता है बॉडी के अंदर, उसके अंदर लार्ज अमाउंट में अपने प्रेजेंट होता है। और IgG active in chronic infectious condition. IgG होता है फ्रेंड्स, ये क्रोनिक इन्फेक्शियस टाइम है, लॉन्ग टाइम से अगर कोई पर्सन इन्फेक्शियस से ग्रसित है उसके अंदर ये एक्टिव रहता है और उसके ब्लड सीरम के अंदर अगर इम्यूनोग्लोबुलिन्स का टेस्ट करवाते हैं तो इसकी मात्रा नॉर्मल से भी बढ़ी हुई मिलती है। Okay friends, IgG monomer in size found. Friends, ये इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो होते हैं ऑल ओवर, इनमें मोनोमर, डाइमर और पेंटामर, तीन टाइप्स के ये होते हैं जिनका साइज, इनकी जो चेन होती है ये मोनोमर, डाइमर और पेंटामर पे डिपेंड करती है। वो आपको आगे चलो आगे दिखाएंगे इमेज बेसिस से कि भाई कैसी चेन होती है और क्या मोनोमर, क्या डाइमर और क्या पेंटामर होता है। तो फ्रेंड्स जो आईजीजी है ये क्या होता है, इसमें मोनोमर इन साइज में होता है जिसके अंदर एक हेवी चेन होती है और एक लाइट चेन होती है। ओके फ्रेंड्स, इस पे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात नहीं है। अब देखते हैं फ्रेंड्स आईजीजी है, इनका मोलिकुलर वेट कितना होता है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। तो आईजीजी का मोलिकुलर वेट होता है 1.5 लाख, 1.5 लाख आईजीजी का मोलिकुलर वेट होता है। IgG cross the placental barrier during pregnancy because of it found in small monomer in size. Friends ये प्लेसेंटल बैरियर को क्रॉस कर सकती है क्योंकि इसका मोनोमर साइज होता है स्मॉल, छोटा मोनोमर साइज होता है जिसके अंदर क्या होता है, हेवी चेन वन होती है और जो लाइट चेन होती है वो भी वन होती है और स्मॉल इन साइज में होता है, जिसकी वजह से ये प्लेसेंटा बैरियर को क्रॉस करके फीटस के अंदर जा सकता है। नॉर्मल जो इसका सीरम लेवल होता है फ्रेंड्स वो होता है 1000 एम जी पर डी एल। ये इसका फ्रेंड्स नॉर्मल सीरम लेवल होता है। जो क्रोनिक टाइम से अगर इन्फेक्शन है बंदे में तो वो क्या है, इस लेवल को जो अपन फाइंड आउट करते हैं तो ये बढ़ा हुआ देखने को मिलता है। ओके फ्रेंड्स, अब बात करते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन ए के बारे में, जिसको बोलते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन अल्फा। तो IgA found in body serum in second maximum amount. Friends IgG अपने डिस्कस किया था, वो मैक्सिमम अमाउंट के अंदर पाया जाता है बॉडी के अंदर, सीरम के अंदर, वो भी ब्लड। जो उसके बाद जो सेकंड नंबर पे वो पाया जाता है वो है इम्यूनोग्लोबुलिन ए, जो सेकंड नंबर पे बॉडी का जो ब्लड है उसके अंदर सेकंड नंबर पे ये होता है, फर्स्ट नंबर पे आईजीजी होता है। IgA also present in body fluid, body fluid है इसके अंदर, ये इसके अंदर भी पाया जाता है, जैसे सीमन है, सलाइवा है, टीयर है, मिल्क है, स्वेट है। ये फ्रेंड्स इसके अंदर भी इम्यूनोग्लोबुलिन ए मोस्टली पाया जाता है। और इसका फ्रेंड्स नॉर्मल सीरम लेवल होता है वो होता है 200 एम जी पर डी एल, इसका नॉर्मल लेवल होता है। और अगर ये कंडीशन बढ़ी हुई मिलती है तो ये अपने इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन उनकी कंडीशन को इंडिकेट करता है, एबनॉर्मल होता है। ओके फ्रेंड्स, आई जी ए की बात कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो आई जी जी ए जो है ये क्या है फ्रेंड्स, जो ऑल ओवर मान के चलो फाइव जो इम्यूनोग्लोबुलिन से ये हंड्रेड परसेंट है, तो फ्रेंड्स इसमें सेवेंटी फाइव परसेंट तो ओनली इम्यूनोग्लोबुलिन ए कवर करता है, यानी सबसे ज़्यादा इम्यूनोग्लोबुलिन ए पाया जाता है। Okay friends, cover 75% of all types immunoglobulin, 75% को कवर करता है। 25% जो होता है फ्रेंड, 25% वो अदर जो चार इम्यूनोग्लोबुलिन होते हैं वो कवर करते हैं।
IgA is monomer and dimer in size. Friends IgA एक ऐसा इम्यूनोग्लोबुलिन्स है जो मोनोमर भी होता है और डाइमर भी होता है। अभी देखते हैं आईजीए मोलिकुलर वेट होता है फ्रेंड्स 3.5 लाख, 3.5 लाख इसका मोलिकुलर वेट होता है इम्यूनोग्लोबुलिन्स ए का। मोनोमर जो साइज होता है फ्रेंड्स ये प्रेजेंट होता है बॉडी फ्लूइड। बॉडी फ्लूइड में क्या होता है फ्रेंड्स, टीयर है, सलाइवा है, सीमन है, स्वेट है, इसके अंदर जो प्रेजेंट होता है वो मोनोमर इन साइज में होता है। और डाइमर इन साइज में होता है फ्रेंड्स ये बॉडी सीरम के अंदर होता है, ना कि जो बॉडी फ्लूइड्स होते हैं, टीयर है, सीमन है, इसके अंदर ये नहीं होता। डाइमर ओनली बॉडी सीरम यानी ब्लड के अंदर ही होता है। ओके फ्रेंड्स, चलिए बात करते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन्स एम म्यू की, जो 3 नंबर पे है। Immunoglobulins M found in blood, IgM blood के अंदर होता है। IgM is activate in acute infectious condition. जब भी फ्रेंड्स इन्फेक्शन होता है तो सबसे पहले आईजीएम जो है वो बढ़ी हुई मिलती है बॉडी के जो ब्लड सीरम है उसका अगर टेस्ट करते हैं तो, तो ये एक्यूट इन्फेक्शियस कंडीशन को इंडिकेट करता है अगर आईजीएम बढ़ा हुआ है तो। IgM is pentamer in size. आपको मैंने बताया था फ्रेंड्स मोनोमर, डाइमर और पेंटामर होता है। मोनोमर डाइमर पहले आ चुका है। पेंटामर साइज का एमजी इम्यूनोग्लोबुलिन्स एम होता है, मात्र only immunoglobulins M pentamer in size होता है, जिसके अंदर 5 जो होती है वो 5 लाइट चेन होती है और 1 हेवी चेन होती है। ओके फ्रेंड्स, इसको आगे देखते हैं। Largest in size for all, all over जितने भी है वो सबसे जो लार्जेस्ट होता है, सबसे बड़ा होता है वो आईजीएम होता है, और जो सबसे ज़्यादा संख्या में होता है वो होता है आईजीए। ये फ्रेंड्स शॉर्ट में क्वेश्चन बनते हैं इनके अपने। तो सबसे लार्जेस्ट साइज में क्या होता है, immunoglobulins M. Normal serum level आता है फ्रेंड्स 120 एम जी पर डी एल होता है आईजीएम का। First synthesis of IgM in foetus during intrauterine life. बच्चे के अंदर जो है आईजीएम सिंथेसिस होता है फ्रेंड्स इंट्रायूट्राइन लाइफ में, जब 20 वीक ऑफ प्रेगनेंसी होती है अपने, तो उस टाइम जो है आईजीएम सिंथेसिस होना स्टार्ट हो जाता है बेबी के अंदर। ओके फ्रेंड्स, इसका मोलिकुलर वेट होता है फ्रेंड्स आईजीएम का 7.5 टू 9 लाख, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें यहाँ पे दिखा रखा है ना कि साइज में सबसे बड़ा होता है, यानी इसका मोलिकुलर वेट भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए साइज में बड़ा है। ओके फ्रेंड्स, और ये है friends do not cross placental barrier because of more weight. इसका जो मोलिकुलर वेट है ये ज़्यादा होने की वजह से ये प्लेसेंटल बैरियर को भी क्रॉस नहीं कर पाता। ये फीटस के अंदर सिंथेसिस होता है, ना कि मदर से फीटस में ट्रांसफर होता है।
ओके फ्रेंड, चलिए बात करते हैं इम्यूनोग्लोबुलिन्स ई के बारे में। IgE found in body serum in minimum amount. Body serum है, ब्लड के अंदर कम से कम अमाउंट के अंदर आईजीई पाया जाता है। IgE active in allergic reaction. IgE friends जब भी एलर्जिक कोई भी एलर्जी से रिलेटेड कोई भी होता है एलर्जिक रिएक्शन, जैसे आपको एग्जांपल दे रखा है रेनाइटिस है, अस्थमा है, एनाफाइलेटिक शॉक है, एलर्जिक रिएक्शन है, अगर ये कंडीशन हो रही है तो आईजीई है ये बड़ी हुई अमाउंट में मिलता है। ओके फ्रेंड्स, और इसका फ्रेंड्स नॉर्मल जो सीरम लेवल होता है वो होता है 0.05 mg पर डीएल। ये मोनोमर इन साइज में होता है और मोलिकुलर वेट होता है 1.5 टू 2 लाख इसका मोलिकुलर वेट होता है। IgE cross placental barrier because of it found in less weight और मोनोमर इन साइज। फ्रेंड्स इसका जो मोलिकुलर वेट है ये कम होता है, आप देख सकते हो, और मोनोमर इन साइज में होने की वजह से, क्योंकि इसकी जो चेन है ये ज़्यादा चेन नहीं होती, one heavy chain one light chain होती है, तो और इसका वेट है ये भी कम है मोलिकुलर वेट, इसलिए ये प्लेसेंटल बैरियर को आईजीई क्रॉस कर सकता है। ओके फ्रेंड्स, अब देखते हैं आईजीडी के बारे में। फ्रेंड्स ये नॉर्मल होता है, आईजीडी अपने माइन्यूट अमाउंट में पाया जाता है। इसमें देख लेते हैं कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है जो IgD normal serum level three M G per D L. जो नॉर्मल सीरम में जो लेवल होता है आईजीडी का वो होता है थ्री एम जी पर डी एल, और आईजीडी मोनोमर इन साइज के अंदर होता है। और ये क्या करता है फ्रेंड्स, ये डिफ्रेंशिएट करता है जो बी, बी लिम्फोसाइट्स होती हैं इनको डिफ्रेंशिएट करने का काम करता है इम्यूनोग्लोबुलिन्स डी डेल्टा। और इसका मोलिकुलर वेट होता है 1.5 टू 2 लाख, 1.5 टू 2 लाख immunoglobulins D का मोलिकुलर वेट होता है। आपने फ्रेंड्स एक बात नोट की होगी, जहां भी मोनोमर इन साइज में आता है वहां जो मोलिकुलर वेट है वो लगभग इतना ही आ रहा है, आपने देखा हो तो। और ये प्लेसेंटल बैरियर को मोनोमर वाला लगभग मोस्टली क्रॉस करता ही है। ओके फ्रेंड्स, इसको ध्यान में रखना। ये आपको फ्रेंड्स एक क्लियर नहीं है बट आप इसमें थोड़ा समझ सकते हो। जैसे मोनोमर यहाँ है फ्रेंड्स, मोनोमर, ये है डाइमर और ये है पेंटामर। तो इसके अंदर क्या क्या आता है? मोनोमर के अंदर फ्रेंड्स इम्यूनोग्लोबुलिन्स जी आती है, इम्यूनोग्लोबुलिन्स ए आता है, इम्यूनोग्लोबुलिन्स ई आती है, इम्यूनोग्लोबुलिन्स डी आती है। और यहाँ भी फ्रेंड्स इम्यूनोग्लोबुलिन्स ए आता है। मैंने आपको बताया था इम्यूनोग्लोबुलिन जो ए है ये मोनोमर के अंदर भी आता है और डाइमर के अंदर आता है। मोनोमर के अंदर आता है वो बॉडी का जो फ्लूइड होता है उसमें होता है, और डाइमर वाला जो होता है ये ब्लड होता है बॉडी का उसके अंदर प्रेजेंट होता है। और पेंटामर के अंदर फ्रेंड्स ओनली इम्यूनोग्लोबुलिन्स एम ही आता है। अब फ्रेंड्स मोनोमर के अंदर जो आता है मैंने अभी बताया था 1.5 टू 2 लाख इसका मोलिकुलर वेट होता है। ये एवरेज वेट आप देख सकते हो फ्रेंड्स। मोनोमर के अंदर जो भी आता है ये चार इम्यूनोग्लोबुलिन्स, इनका वेट मोलिकुलर जो होता है 1.2 टू 2 लाख एवरेज होता है। और डाइमर के अंदर जो भी आता है फ्रेंड्स, जैसे डाइमर के अंदर मोस्टली इम्यूनोग्लोबुलिन्स ए ही था जो ब्लड के अंदर होता है, इसका molecular weight three to five lakh होता है। और पेंटामर वाला फ्रेंड्स ये आप देख सकते हो seven point five to nine lakh जो होता है इसका मोलिकुलर वेट होता है। और मोनोमर के अंदर फ्रेंड्स वन हेवी चेन और वन लाइट चेन होती है, और डाइमर के अंदर वन हेवी चेन और टू लाइट चेन होती है, और पेंटामर जो होता है इसके अंदर वन हेवी चेन और फाइव लाइट चेन होती है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स। अब दिखाते हैं फ्रेंड्स आपको ये जो डायग्राम आप देख सकते हो क्लियर नहीं है फ्रेंड्स, आप थोड़ा समझिए कि इसमें ये जो आगे दो पंखुड़ियाँ सी है, इसके अंदर जो छोटी छोटी लाइन है साइड के आउटसाइड साइड की, ये लाइट चेन है, और जो नीचे का साइज है ये हैवी चेन है। एग्जाम में अपने कहीं भी ये डायग्राम नहीं आता फ्रेंड्स, एक ओनली समझने के बेसिस से नॉर्मली बनाया है। और डाइमर साइज के अंदर आप इसकी इमेज देख सकते हो फ्रेंड, डाइमर वाली, जिसके अंदर आप देख सकते हो डाइमर के अंदर जो दो साइड में ऐसे है और बीच में जो एक हेवी हेवी चेन है बीच में, और दोनों साइड में ये दो निकली हुई है, ये लाइट चेन है। ओके फ्रेंड्स, ये पेंटामर के अंदर भी देख सकते हो फ्रेंड्स, ये पेंटामर के अंदर ये हेवी चेन है फ्रेंड्स, जो हेवी चेन देख सकते हो बीच का एक है, और ये लाइट चेन जो होती है ये साइडों में जो निकली हुई है ये लाइट चेन होती है। तो ये फ्रेंड्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है अपने, क्योंकि एग्जाम में ऐसा कुछ नहीं आता, अपने इतना ही आता है, मोनोमर डाइमर और पेंटामर के अंदर आता है, एग्जाम में ये अपने डायग्राम नहीं आते। ओके फ्रेंड्स, तो ये था आज का इम्यूनोग्लोबुलिन से थ्योरेटिकली पार्ट, जो कि बेसिक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक थे, इसमें जो चीज़ें थी वो अपन ने डिस्कस की है। नेक्स्ट वीडियो अपन लेके आएंगे तो इस पे जो इम्यूनोग्लोबुलिन से रिलेटेड जो क्वेश्चन बनते हैं उनको अपन डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको हमारा वीडियो? अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। और किसी भी प्रकार की कोई क्वेरी हो, कुछ भी रह गया हो या कुछ ज़्यादा ऐड करना हो तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स के अंदर सजेशन जरूर करें, ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो है उनमें अपन इंप्रूवमेंट कर सकें। Okay friends, thank you, good bye.